एएफल स्टूडियो ओपन होने के बाद यहां पे हमें दिखे गाल याप एक हिंड पैनल वहांपे हमें जहां पर प हम कर्ोसर लिककल पता देगा से तो आगर मैं कर्ष यहांपे लिक派 रहा है तो दिखा रहा है प्लेइलिस्ट यहाँ पे प्याणारोझ यह चैनल रहना है और यह mixer ilal की लिए हमें यह चार्जाज बहुद इंपॉर्टन्ट है उसके बागी की अंदीरेदे बाद मैं से कario mi इंपॉर्टन्ट है और उसके बाद यह है metronome यह tempo tempo मतलब speed जो काने का speed होता है वह तो सबसे पहले हम काने क्रेट करने से पहले उसका speed हम identify कर लेते हैं क्यूंकि अगर हम अभी जो decide किया हुआ speed है अगर एगे चलके हम कम या ज्यादा करते तो उसकी वज़े से उसका impact हमारी गाने के feel पे हो जाता है और chances होते हैं कि वो feel हम kill कर सकते हैं तो बाद में वो sound करेगा बहुत तो उसके लिए बहुत important है सबसे पहले आप tempo गाने का identify कर सकते हैं तो सबसे पहले tempo identify किसी करना हम देख लेते हैं यहाँ पर right click किजिए tap पे click किजिए suppose कोई melody है आपके दिमाग में like example ना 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 आपको simply यहाँ पे click करते रहे तो melody ऐसी है तो उसका बीपे में 83 तो हमने identify कर लिया है हमारा tempo तो उसके उपर हम chords बना सकते हैं यह speed पर हम पूरा track यह final रहेगा इसके उपर पूरा track decide होगा तो यह आज हमने सीका tempo